चिड़ियाघरों में आपने सफेद बाघ तो बहुत देखे होंगे। ये दूसरे बाघों से यकीनन बेहद खूबसूरत लगते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर सफेद बाघों का रंग सफेद क्यों होता है? यही दिलचस्प जानकारी आज हम आपको देने जा रहे हैं। दरअसल सफेद बाघों का रंग सफेद इस वजह से होता है क्योंकि इनके शरीर में मेलेनिन नाम की एक द्रव की कमी हो जाती है, जिस वजह से इनके शरीर का रंग पीला यानी दूसरे बाघों की तरह नहीं हो पाता है। यही नहीं, सफेद बाघों की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बेहद कमजोर होती है। इन्हें धूप, बारिश और सर्दी जल्दी पकड़ लेती है, ये जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। यही नहीं, सफेद बाघ किसी विदेश से नहीं आए हैं, बल्कि भारत के ही हैं।
तो ये जो white tiger जो आप लोग देखते हैं ज़ू वगैरह में अब जो हैं, ये सबसे पहले रीवा स्टेट में महाराजा को अपने private forest में दिखाई दिया था, जिनको उन्होंने ट्रैप करा लिया था और ट्रैप करके नॉर्मल tigers के साथ ब्रीड करके फिर ये वहाँ से जाना शुरू हुआ। उनके पास ब्रीड हो रहे थे, कभी नॉर्मल होते थे, कभी वाइट होते थे। पहले अपने यहाँ के चिड़ियाघरों में गए, फिर अमेरिका और यूरोप में बहुत जगह गए और उस वक़्त महाराजा को उससे रॉयल्टी भी, बहुत पैसा भी मिलता था। फिर जब लॉ चेंज होने लगा और टाइगर को प्रोटेक्शन उसमें ले आए, तब उनको हटाने भी पड़े और वो अब सरकार के ये कंट्रोल में ये चीज़ रहती है। और ये जो हमारा white tiger है, ये एक तरह की एबनॉर्मेलिटी है। ये जो हमारे बॉडी में, एनिमल्स में और बर्ड्स में जो मेलेनिन नाम का एक मैटर होता है, उसकी कमी के वजह से ये कलर नहीं आने पड़ता है और लाइट कलर हो जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा नॉर्मल टाइगर बहुत डीप कलर और स्ट्राइप्स बहुत ब्लैक होती हैं, वो चीज़ इसमें मिसिंग हो जाती है और कुछ अलग दिखाई देने लगता है। और ये माना जाता है कि जो इस तरह के होते हैं टाइगर, वो उतने हेल्दी नहीं होते हैं जितना एक नॉर्मल टाइगर होता है। इनको क्योंकि इनके अंदर जो है वो मेलेनिन की कमी है, तो ये इनको हीट से और अपने आपके जो धूप है इस सबसे परेशानी होती है, तो इनको बचाना भी पड़ता है।
लखनऊ चिड़ियाघर में वर्तमान में तीन सफेद बाघ हैं, जिन्हें देखने के लिए दूर दराज से लोग आते हैं। अक्सर लोगों के मन में ये सवाल होता था कि आखिर सफेद बाघ सफेद क्यों होते हैं। तो यकीनन यह दिलचस्प जानकारी आपको पसंद आई होगी। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, Local18।